नमस्कार, मैं Aditi Sinha, ADITI'S KITCHEN DIARY में आपको फिर से एक बार स्वागत करती हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ chena murki। Chena murki बनाने में बहुत ही कम Ingredients चाहिए, तो चलिए कैसे बनाते हैं chena murki देख लेते हैं। सबसे पहले एक कप चीनी को डेढ़ कप पानी के साथ बॉईल करेंगे। आँच को लो टू मीडियम रखेंगे और इसे तब तक बॉईल करेंगे जब तक हमारा चीनी घोल ना जाए। ये लगभग बॉईल हो चुका और हमारा चीनी भी घोल चुका। इसे एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर इसमें मिलाएंगे एक चुटकी नमक। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अभी इसमें मिलाएंगे पनीर cube. इसमें 250 ग्राम पनीर है। पनीर को अच्छे से चाशनी में बॉईल करेंगे। धीरे-धीरे चाशनी गाढ़ा होता जाएगा और पनीर चाशनी सोख लेगा। इस प्रोसीड्योर में 10 से 12 मिनट लगता है। अभी देखिए हमारा चाशनी भी बहुत गाढ़ा हो चुका, मतलब पनीर चाशनी सोख रहा है। आंच को लो टू मीडियम रखेंगे। अभी मिलाते हैं थोड़ा सा Saffron. Saffron मिलाने से हमारा chena murki का जो कलर है वो सुनहरा हो जाएगा और खुशबू भी बहुत अच्छा आएगा। तो Saffron मिला दिया। अभी मिलाते हैं हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। इलायची पाउडर और Saffron को बहुत अच्छे से मिक्स करते हैं। चाशनी हमारा अभी भी पतला है, इसे 3 से 4 मिनट और चाहिए। इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। बहुत ही इजी रेसिपी, लेकिन इसे लगातार चलाते रहना चाहिए, नहीं तो नीचे से लग जाने का डर है। इसे और एक बार चेक करेंगे।
अभी चाशनी को चेक करेंगे। इसका कंसिस्टेंसी देखिए, दो तार बनना शुरू होगा तब हम गैस को लो कर देंगे और अभी मिलाएंगे घी। घी मिलाने से chena murki में ग्लेज आता है और बहुत टेस्टी बनता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और गैस को बंद कर देंगे। गैस ऑलरेडी मैंने बंद कर दिया। अभी chena murki को फैन के नीचे ठंडा करेंगे और इसे लगातार चलाते जाएंगे। ये बन चुका। अभी इसे फैन के नीचे ठंडा होने देंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे तीन से चार मिनट। लगातार इसे चलाएंगे ताकि चाशनी का अच्छा कोटिंग पनीर में आ जाए। चाशनी जब ठंडा होगा कोटिंग बहुत ही अच्छा आएगा, जो मुर्की में हमें चाहिए। ऊपर हमारा फैन चल रहा है और हम लगातार चला रहे हैं ताकि आपस में पनीर छिपके ना, अलग-अलग रहे। ये देखिए धीरे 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 हमारा ये ठंडा हो रहा है और पूरा पनीर में ये कोटिंग बनता जा रहा है। अभी धीरे धीरे ये पूरा क्रिस्टल जैसा बनेगा। ये लगभग तैयार है और थोड़ी देर चलाएंगे और हमारा chena murki बनके तैयार हो जाएगा। देखिए ये पूरा सोख लिया और ठंडा भी हो गया। पनीर में कितना अच्छा क्रिस्टल कोटिंग आ गया। हमें जैसा chena murki चाहिए वैसा ही बना। आप देख सकते हो रंग भी केसर के कारण थोड़ा सा सुनहरा हुआ और ग्लेज भी कितना अच्छा हुआ। तो ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगती है तो मुझे लाइक करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए। नमस्कार।